गुट मर्निंग टु आल मित्र आज आपने वहिकल टेस्टिंग अने होमोलोगेस इन सब्जेक्ट नी अंदर चैप्टर नंबर छो वहिकल पर्पोर्मस और चेसिस डाइनमोमेटर छे तेमा आजनो टॉपिक हेटलाइट अलाइमेंट छे के हेटलाइट नी अंदर भीम कई रिते एडजस्टमेंट करवा मां आवे छे ते आठेस्ट नी आहियां आजना लेक्ट नी अंदर आपे चर्चा करीशू तेना विसे तो सब्थी पहला फिगर नी अंदर जोई है तो विखल नी पोजीशन अने तेनू जे बीम फ्रंट अपने जे हेडलेक नूझे बीम आवे छे अपर बीम अने लोवर बीम ते वाल उपर केटला डिग्रीय पड़े छे अने केटलो डिस्टन्स जे छे ते अहीं दर्शावामां आवेलों छे सव थी पहला आपने जोई है त के फ्रंट वेहिकल नों जे फ्रंट विल जे छे तेनी पोजीशन गर्शावी छे त्यां थी 10 मीटर एटले के 32.10 जे युनित बाकी नों जे करमर्जन से ए प्रमाणई या लेतलों छे जेने आपने मेंटरीक नी अंदर लेवा जाई है आग ne foot मा जे आई हैं जे मेंटर मा जे 15 डिगरीं जे cutoff लाइन जे चे ते आहीं दरसावा मा आवे लिछे आहीं ओरिजन्टल कट लाइन जे चे ते आड़ी रेखा मा अहीं दरसावा मा आवे लिछे के जेने थी पा एकसोने 30 म उपर क 커ों सेंटर अफ हेड्लाया अथ्वा तो सेंटर ऊफ हेड्लाइन लेन दरसा आवेली अदें एक जे झें ते वहिकल ना सेंटर सीट पर न सी लाइन Когда से знаком दस एंतर त्वेहिकल राख़वां आवेलुछे क्या थी, जे हेड लेंट नी हाइट थे, तेकली हाइट है, एक हेड लेंट नी होरीजनाल छेंटर लाइन जे चेंचे, ते ही, दूर या में आवे छे, तिया बाद तेंकंपर फोकसइन करी आने अलाइमेंट जे चेंचे ते थतों गोई छे आगर अफिगर नी अंदर दर्सावलों छे कि वहिकल नी पोजीशन कई योग्यच छे के नहीं ते नीचे ना भागे दर्सावलों छे अनिया जे टेस्टर जे खे टेस्टर टे नो उप्योब करी ने वील अलाइमेंट करवा माँएली छे के जे मां अलादोलाद यहां अंतर आपेला छे के कंई अंतर जे खे उरिजिनली साचू छे तेनी पोजीशन अहियां दर्शाववा मारी छे के ज़े 10 मीटर अंतरे विहिकल ने गोठोवा मा आवेलू छे तो ते अहियां जोई सकिया छे अमुद किस्सा निंदर 25 फूट सुधीन अंतर दर्शावेल होई छे एटले के सामान्यरी ते जोवा जाये तो 10 मीटर अथवा तो 25-30 फूट अब अंतर जे छे ते हेड लेंट ना एलाइमेंट मांटे लेवानू ठत होई छे अन्या एक बिजू अबजेक्ट कही ते अलाइमेंट मां छे के नहीं ते दर्शाव तो एक लेसर बीम जे छे ते फोटो ट्रांसड्यूशर नीम राते एमाथी लेसर माथी लेसर माथी एक ट्रम जे फ्लोथ हतो होई छे इंटेंसीटी नो जो यहोग यह कंडीशन मा होई ते फोटे यह ट्रांसड्यूशर उपर फोटो ट्रांसड्यूशर उपर थाईने जाए तेनी उपर पड़े जे अन्य जो अलाइमेंट यहोग यह ना होए तो आवा किस्सामा ओब्जेक्ट माथी वीरूद थी थोड़ू आडई ओवुत अतो हो गयुझे वहीकल प्रिपेरिंग फ्रीपेशन फॉर्द हीेद्लेंट सुल्द हइंसीट करता खेला यूग यरी थे पॉजिशन मा लाव जरूरी बनतु हो एचे तो तेमा कई दी ते करवार में अचे विशे जो ही आप पतती माँ verify the headlamp switch is in the low beam setting headlamp नी switch low beam setting उपर छेके ने ते verify करवानों हो तो check करवानों if the vehicle is equipped with the headlamp leveling system be certain the headlamp leveling switch is in zero position expert model only जो विखिकर headlamp leveling system थी नों उप्योग करेलो हो तेनी अंदर अथ्वात तेनी मदर थी तो आवा किस्सामा एक वेरिफाय करवानों जरूरी बन्तु होई छे के headlamp leveling switch zero position उपर छेके नहीं अने आउ मात्र जे imported model जे exported model जे आपने मोकल ये छे तेना माटे करवानों थतु होई छे नीकास करता हो ये तेना माटे करेक्ट डिफेक्टिव कमपोनन्ट जेट कोड़ भी हाइडर हैंडर प्रोपर हेट्लेंप अलाइमेंट जो कोई पन डिफेक्टिव कमपोनन्ट होई तो तेने योग्य करो के जे हेट्लेंपनों अलाइमेंट मा अवरोधुक रुप बनतो होई वेरिफाइ प्रोपर टायर इंफलेशन टायर नी अंदर योग्य प्रमान मा हवा छे के कें टेचे करो क्लीन दे हेट्लेंप लेंशिस हेट्लेंप ना लेंशिस ने साफ करो वेरिफाइ डेट लेंग्वेज एरिया इस लोड़ेड एस दे वहिकल इस रूटीन यूज विहिकल नो रूटीन उप्योग ठतो होई तेवा एरिया मांटे लगेज एरिया जे छे ते लोड़ करो अने ते चेक करो फ्यूल टेंग शूद बी फूल एड़ 6.5 LBS और 2.94 kg अब दे वेट ओवर दे फ्यूल टेंग फोर दे एस्टीमेटेड गेलन आफ दे मीस फ्यूल फ्यूल टेंग जे छे ते फूल करो अने 6.5 LBS अथवा तो 2.4 kg जेतलू वजन जे छे ते फ्यूल टेंग नी अंदर जेतलू फ्यूल लेवल ओचू होई ते तलू वेट जे छे त्या लगाडो एलाइमेट स्क्रीन प्रिपरेशन फोर दे हेटलाइट हवे हेटलाइट ने एलाइमेट करती वकटे है जे स्क्रीन नू उप्योग करवानों छे तो ते कही रीते तयार करवी पोजिशन वेहिकल ओन दे लेवल सर्फेस पर्पेंडिक्यूलर तो दे फ्लेट वोल थी तो फिट और 10 मिटर वेफ्रों दे हेटलेंग लेंसी सी इन दे फिगर वेहिकल ने जे जिगे राखवा नुझे तेने जे सर्फेस वेहिकल लेवल थी सामेनी बजो पर्पेंडिक्यूलर एक फ्लेट वोल जे चे त्यां थी 32.8 फूट अथ्वा तो 10 मिटर दूर राखवा माले चे औने आ अंतर हेटलेंग ना लेंस नी एकजेट सामेनी तरफ हो इफ नेसेसरी टेप अलाइन ओन दूर 32.8 फीट और 10 मिटर अवे फ्रों दूर पैरेलल तू दू फूर अने जो जरूर जनाएं तो 10 मिटर अथ्वा तो 32.8 फूट नी एक लाइन जे जे ते त्यां दोड़ू प्लेस 75 केजी इन द्राइवर सीट तो सिमुलेट राइड हाइट अफ दू वेहिकल वें दूरू जारे वेहिकल चलावानू होई त्यारे वेहिकल नी राइडिंग हाइट जे जे ते मली सके ते मांटे ड्राइवर नी सीट उपर पंचोतेर किलो वजन मुगू मेजर फ्लोर अप 1.27 मीटर और 4 फीट और टेप अ लाइन अन्य वेहिकल नी सेंटर मां वेहिकल पर एक लाइन जे जे ते ड्रो करोू साइट अलोंग दु सेंटर लाइन ओफ द वेहिकल फॉरवर्ड तु वेरेफाई एक्ट्रेसी ऑफ द लाइन प्लेसमेंट अन्य जे जे लाइन प्लेस्मेंट एक्यूरेस छेके नहीं ते चेक करवा माटे वहिकल नी साइट थी अथ्व तो आगल ना भाग उपर थी तेने जूर रोग वेट रोग वहिकल साइड तू साइड थी टाइम टू अलोग सस्पेंशन तू स्टेबिलाइज ले सस्पेंशन ने स्टेबिलाइज करवा माटे वहिकल नी त्रॉन वखत रोग ओं करो जाउंस फ्रंट सस्पेंशन थी टाइम बाय पुशिंग डाउनवर्ड ओन दे फ्रंट पंपर एंड रिलीजिंग फ्रंट ब्रंपर उपपर नीचे थी पुशिंग एनर्जी इचे छे तेना द्वारा त्रॉन वखत सस्पेंशन ने जाउंस करो अने तेने मुक्त पंपर करो अने हेड लेंप ना लेंज ना सेंटर थी फ्लोर सुधी नू डिस्टन्स मापवा माटे कई रिते टेस्टिंग करेए ते अव्याव से मेजर दे दिस्टन्स फ्रॉम दे सेंटर ओफ हेड लेंप लेंज तो दे फ्लोर हेड लेंज ना सेंटर सुधी नू फ्लोर सुधी नू डिस्टन्स मापवा माटे कई ट्रांस्फर मेजर मेंट टू दे अलाइमेंट स्क्रीन वीथ टेब अने आजे measurement जेछे है तेने टेब नी मदद धी जे screen उपर alignment करवानुझे त्या ट्रांसफर करो Use this line for up or down adjustment reference अने आ लाइन नों उप्योग करी adjustment माटे जेने up औने down करवाना आवे जे Place a tap line 130 mm और 5.12 inch below and parallel to the center of head line आजे gap line जे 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 तेने 5.2 inch नीचे नी तरफ Head Lamp ती center line ने parallel दूरवामा आवे जे Measure the distance from center line of the vehicle to the center of each headland being aligned एटले के alignment थता गरेक head length ना center माधी vehicle ना center थी distance में measure करो Transfer measurement to the screen with tap to each side of vehicle center line आने वहीकल मी दरिक center line तरफ थी जे माप आपने मापेल उचे तेने टेप नी मदद थी जे screen उपर measurement करवान उचे त्या Transfer करो Use this line for the left or right adjustment reference आने आ लाइन उप्योग करी reference तरीके लाइन डाबी अथ्वा जमनी तरफ तेनू adjustment जे छे ते करवामा आवे छे हागल आया छे है head lamp adjustment head lamp to adjustment कहीं रीचे करवू alignment ते to adjust head lamp alignment Rotate alignment screw to achieve the specified low beam hotspot pattern एटले के head lamp नी alignment ने adjustment ने align करवा माटे अने लोबीम उपर hotspot pattern मिलबा जे adjustment screw जे तेने फेर वामावे छे अ प्रोपर्ली एम लोबीम head lamp विल प्रोजेक्ट ए हाई intensity light pattern on the screen with the horizontal cutoff line aligned with the tab line 5.12 inch और 130 mm बिलोव दा head lamp center line अने head lamp नी center line नी नीचे tap line के जे 5.12 inch अथवा तो 130 mm साथ है आडी horizontal cutoff line साथ है adjust करे लीचे तो तेना उपर योग्य रिते focus करी ज़कार the intersection of the horizontal and 15 degree cutoff line in the projected pattern should align to the intersection of the head lamp center line vertical tape line and the tape line 5.12 inch or 130 mm below the head lamp horizontal center line एक्टे के योग्य रिते एमिंक वाला low beam उपर head lamp उपर high intensity वाला light नी एक pattern जे छे ते अहीं बनावा मावे छे अने जे जिद्या ये पेटर्न नी अंदर इंटरसेक्ट ठती होए आडी लाइन आने 15 degree cut line जे छे तो ते head lamp नी horizontal center माण बॉटम उपर head lamp center line vertical tape line अने tape line ना 5.12 inch अथवा तो 130 mm ना intersection साथ है अलाइन थवी जुए 6. not the vehicle low beam head lamp must be on during the head lamp alignment procedure येटले के head lamp alignment procedure ओरते वहिकल ना low beam head lamp जे छे ते चालू रहवा जरूरी जे the high beam pattern will be correct when the low beam are aligned properly जारे low beam छे ते योग्य रिते align थाई जाए त्यार पची high beam जे छे त्यानी pattern योग्य मली सके छे फोग्लेंट नू अलाइमेंट prepare an alignment screen सवथी पेला जरे फोग्लेंट नू अलाइमेंट करवान होए तो ते पेलाने माँ प्रोपरली एलाइमेंट सक्रीन ते यार करवा माँ छे तो प्रोपरली एलाइमेंट फोग्लेंट फोग्लेंट नू अलाइमेंट अथवा तो 100 mm नी एक पैटर्ण जे छे ते बनावे छे rotate the adjustment screw to adjust beam height अने adjustment screw ने योग्या रिते फेरवी ने beam नी height जे छे तेने adjust करवा माँ आवती होई छे फोग्लेंट को कई रिते adjustment था आई छे तो तो त्याहीं figure नी अंगर दर्शावा माँ आवे लुछे के 25 फूत ना अंतर है अथवा तो 7.62 मीटर ना अंतर है अने 4 इच नी जे line जे छे ते नीचे ना भाग मां 5 नमबर वड़े दर्शावा माँ आवे ली छे 4 नमबर नू जे portion जे छे ते floor नी center line के जे fog lamp ना center line साथे जोडे ली छे high intensity area एना करता उपर नी भागे fog lamp नी center line आवे छे और वहीकली center line जे छे ते अहीं दर्शावेली छे हवे fog lamp नू adjustment कई रीते करवा मा आवे छे तो तेना माटेना adjustment screw ने और fog lamp नी position जे छे वहीकलना अंकलना भाड मा कई रीते छे ते 1999-2003-WJ model माटे आपेल हो छे अने बाजो नी अंदर जे fitment जे 2004 model माटे छे ते पंक अल्रेडी दर्शावेला छे तो आजना lecture में अहीं सुझी राखी शू नेक्स्ट लेक्चर नी अंदर headlight adjustment कई डीते करवा मा आवे छे तेना मिसे चर्चा करी शू